हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हो आप सब? तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ सुबह के नाश्ते की तैयारी और आज मुझे सुबह के नाश्ते में मीठे जवे बनाने हैं, जो कि मैं यहाँ पर भून रही हूँ। पहले मैं इन्हें अच्छे से भूनूँगी, उसके बाद इन्हें पकने के लिए रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए मेरे जवे बनकर हो गए हैं तैयार और यहाँ पर इन्हें मैं परस के दे दूँगी, ये दोनों नाश्ता कर लेंगे। और नाश्ते का सारा काम हो गया है, इन्होंने भी कर लिया है और मैंने भी कर लिया है। और उसके बाद बस मैं लग गई थी जो अपना सुबह की साफ़ सफाई का काम होता है वो करने के लिए। तो आज सबसे पहले मुझे ये पंखा साफ़ करना है, इस पर बहुत ज़्यादा धूल बैठी हुई थी। रोज़ सोच रही थी मैं इसे साफ़ करने की, लेकिन रह ही जाता था। तो रोज़ तो देखिए हम सारी डीप क्लीनिंग नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत काम तो रह ही जाता है। नीचे नीचे की साफ़ सफाई कर लेती हूँ, ये फालतू का काम तो किसी किसी दिन होता है, रोज़ नहीं होता। तो पंखा अच्छे से साफ़ कर दिया है, उसके बाद बस इस सारे सामान पर एक बार कपड़ा लगाना होता है। धूल भी पता नहीं रोज़ कहाँ से आती है इतनी। सारे सामान पर मैं, मैं रोज़ कपड़ा लगाती हूँ और रोज़ इतनी ही धूल मिलती है सुबह में, तो अच्छे से साफ़ करना पड़ता है रोज़ ही। और ये देखिए ये एरोप्लेन कृष्णा का बचपन का खिलौना है। जब कृष्णा चार पाँच साल का होगा तब का होगा ये। और देखिए इतने दिन से हमने सिंगवा कर रखा है और ये ऐसा ही है। इसकी कभी-कभी हवा निकल जाती है तो इसमें हम हवा डाल देते हैं। और कृष्णा के बहुत सारे खिलौने हैं जो मैंने सिंगवा कर रखे हुए हैं। कुछ तो हमारे नीचे वाले पोर्शन में रखे हुए हैं, वहाँ जो शोकेस बनी हुई है ज़्यादातर इसके ही खिलौने हैं। ये बचपन में अपने खिलौने बिल्कुल नहीं तोड़ता था, इसीलिए इसके बहुत सारे खिलौने हमने अभी तक सिंगवा कर रखे हुए हैं। इसकी बचपन की यादें जुड़ी हुई हैं। मैं इन्हें ऐसे ही सजा के रखती हूँ, इधर उधर भी नहीं डालती। मुझे अच्छा लगता है इसके खिलौने ऐसे रखना। तो मैंने इस बार इसलिए उसमें शोकेस में भी इसके खिलौने रखे हुए हैं और नीचे भी बहुत सारे खिलौने हैं इसके। तो यहाँ पर मैंने चादर भी अच्छे से सेट कर दी है और उसके बाद अब बस इन गमलों पर भी कपड़ा लगा दूँगी, अच्छे से साफ़ हो जाते हैं।
तो बस यहाँ पर लग गई थी मैं पोछा लगाने के लिए और सबसे पहले बस मैं बेड के नीचे ही लगा रही थी और बेड के नीचे मैं इसी वाले पोछे से लगाती हूँ क्योंकि हाथ अंदर तक नहीं जाता तो अच्छे से साफ़ नहीं होता और इससे बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो बेड के नीचे मैं इसी से पोछा लगाती हूँ, सारे घर में इससे नहीं लगाऊँगी। सारे घर में तो मैं हाथ से पोछा लगाती हूँ, इसका लगा हुआ पोछा मुझे अच्छा नहीं लगता और जो हाथ से लगाते हैं उससे बहुत अच्छे से चमक आ जाती है। टाइल बहुत अच्छे से चमक जाती है और इससे इतनी सफ़ाई नहीं आती, इसलिए मैं इससे नहीं लगाती हूँ। तो झाड़ू पोछे का तो सारा काम हो गया है और किचन का भी मैंने सारा काम निपटा दिया है। उसके बाद बस अब मुझे खाना बनाना है दोपहर का और आज दोपहर के खाने में मैं बैंगन आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी। तो सब्ज़ी छोंक दी है मैंने और इसके बाद बस मैं आटा मलने के लिए लग गई थी। थोड़ी देर पहले मल के रख देती हूँ तो आटा अच्छे से मुलायम हो जाता है और उसके बाद बस मैं रोटी बनाऊँगी। जब ये खाएँगे तभी बना दूँगी।
क्या कर रहा है इनका?
बेल फोड़ने आओ।
बेटे कच्ची है अभी ये बिल्कुल कच्ची निकलेंगी।
पक गई है चार पाँच दिन की हो गई।
तू फोड़ कर देख ले कच्ची निकलेंगी ये।
आधी फोड़ को देख लो पहले जरा
फोड़ ले चले एक फोड़ कर देख खराब ही करेगा कुछ नहीं बनेगा इनका।
अच्छा देख लो ना।
एक दो दिन रखी रहेंगी तो पक जाएँगी ये। जूस बना लेंगे जब पक जाएगी।
तो बना लियो मैं जरा सी देख तो रहा।
तू खराब करेगा फोड़ कर देख बिल्कुल कच्ची है ये।
पक्की पक गई।
ये वाली तो लग भी रही थोड़ी सी वो तो बिल्कुल कच्ची लग रही।
कौन सी?
जो तू फोड़ रहा और दिखा चल फोड़ कर।
कच्ची है? अरे हाँ। देखो मारना पड़ेगा।
जूस अच्छा है लगा इसका।
तो सब्ज़ी मेरी छुक चुकी है, उसके बाद बस मैं लग गई थी आटा मलने के लिए और आटा मलने के बाद बस मैं रोटी बनाऊँगी और उसके बाद मेरा खाने का तो सारा काम निमट ही जाएगा।
ये कच्ची है ना बिल्कुल।
कच्ची नहीं है पक गई है ये ये देखो।
देखो पक गई है।
हाँ।
खाने में अच्छी नहीं लगने की मगर ये।
देखते हैं अभी। चेक करते हैं।
ये वाली फोड़ता वो तो हरी लग रही थी।
तो शाम को देख लें शाम को।
जूस बना लेता इनका जूस अच्छा लगा।
रुकते जाओ देख खुद सही।
तो इस टाइम मेरा सारा काम निमट चुका है। आज सारा काम निपटाने के बाद ही आपसे बात करने के लिए बैठी हूँ। नहा लिया?
हाँ।
कौन से कपड़े पहन रहे आप? ये वाला? ये वाला बनियान पहनने का?
हाँ।
दूसरे नहीं हो? दूसरा वाला पहन ले या ये वाला ना? लोअर?
चल पहन ले ये। इस टब को उठाकर छाया में रख दिए। तो अब बस कुछ भी काम नहीं है करने का, सब खत्म हो गया है। बस अब तो दोपहर में आराम ही करना है। और चलिए अब मैं अपनी वीडियो का आज यहीं पर एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।